फिटर द्वितीय वर्ष के ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन सीरीज में आप सभी का स्वागत है। आइए हम लोग वीडियो अब आगे बढ़ाते हैं। इसके पहले तीन वीडियो जो है बनाए जा चुके हैं। अगला क्वेश्चन है, तांबा और इसकी मिश्र धातु के लिए किस लैपिंग व्हीकल का उपयोग किया जाता है, यानी कि कौन से लैपिंग मटेरियल का हम लोग प्रयोग करते हैं। इसमें जो ऑप्शंस हैं वो हैं वनस्पति तेल, मशीन ऑयल, घुलनशील तेल या पेट्रोलियम जेली। जो इसमें सही उत्तर है वो है ऑप्शन सी, यानी कि घुलनशील तेल। अगला क्वेश्चन है, लैपिंग टूल का उद्देश्य क्या है? बाहरी सतह का लैपिंग टूल है या आंतरिक सतह के लिए लैपिंग टूल है, बाहरी बेलनाकार सतह के लिए लैपिंग टूल है या आंतरिक बेलनाकार सतह के लिए यह लैपिंग उपकरण है। तो इसमें सही उत्तर है या बाहरी बेलनाकार सतह के लिए लैपिंग टूल, इसमें ऑप्शन सी जो है वो सही है। अगला क्वेश्चन है, ऊष्मा उपचार में वह तापमान क्या है जो स्ट्रक्चर को ऑस्टेनाइट में 723 डिग्री के बाद बदलता है? Lower critical temperature, upper critical temperature, melting temperature या क्रिटिकल टेम्परेचर। तो इसमें जो सही उत्तर है वह है हमारा ऑप्शन ए, इसको हम लोग कहते हैं लोअर क्रिटिकल टेम्परेचर। अगला क्वेश्चन है, यदि गर्म स्टील को धीरे धीरे ठंडा किया जाता है तो पुरानी संरचना को बनाए रखता है और इसमें बारीक ग्रेन्स होंगे जो इसे आसानी से मशीन करने योग्य बना देते हैं। यह प्रक्रिया हमारी कौन सी है? एनीलिंग, हार्डनिंग, टेम्परिंग या नॉर्मलाइजिंग। तो जो इसमें सही उत्तर है वह है हमारा ऑप्शन ए, एनीलिंग। अगला क्वेश्चन है, एक नई संरचना बनाने के लिए तेजी से ठंडा होने पर गर्म स्टील का नाम क्या है? फेराइट, ऑस्टेनाइट, मार्टेनसाइट या पियरलाइट। जो इसमें सही उत्तर है वो है ऑप्शन सी, यानी कि मार्टेनसाइट। अगला क्वेश्चन है, काटने की क्षमता को जोड़ने और स्टील पर घिसने का प्रतिरोध उत्पन्न करने की प्रक्रिया कौन सी है? टेम्परिंग, एनीलिंग, नॉर्मलाइजिंग या हार्डनिंग। जो इसमें सही उत्तर है वो है ऑप्शन डी, यानी कि हार्डनिंग। अगला क्वेश्चन है, चरम भंगुरता को दूर करने और स्टील में टफनेस और शॉक रेजिस्टेंस को प्रेरित करने की क्या प्रक्रिया है? टेम्परिंग, एनीलिंग, नॉर्मलाइजिंग या हार्डनिंग। इसमें जो सही उत्तर है वो है हमारा टेम्परिंग। इसमें ऑप्शन ए जो है ये सही है। अगला क्वेश्चन है, स्टील को आवश्यक तापमान तक गर्म करने और उसी तापमान को एक निश्चित समय के लिए रखने की प्रक्रिया क्या है? सोकिंग, हीटिंग, क्वेंचिंग या हार्डनिंग। तो इसमें जो सही उत्तर है वो है हमारा ऑप्शन ए, यानी कि सोकिंग। अगला क्वेश्चन है, ऊष्मा उपचार प्रक्रिया के दौरान किए जाने वाले ब्राइन सॉल्यूशन, पानी, तेल और हवा का उद्देश्य क्या है? सोकिंग, क्वेंचिंग, हीटिंग या ऑस्टेनाइट। जो इसमें सही उत्तर है वो है हमारा ऑप्शन बी, यानी कि क्वेंचिंग। अगला क्वेश्चन है, विशेष मिश्र धातु इस्पात के लिए कौन सा क्वेंचिंग मीडिया उपयोग किया जाता है? ब्राइन सॉल्यूशन, पानी, तेल या ठंडी हवा। इसमें जो सही उत्तर है वो है ठंडी हवा, ऑप्शन डी। अगला क्वेश्चन है, 400 डिग्री से नीचे के तापमान पर कठोरीकृत स्टील को पुनः गर्म करके फिर ठंडा करने के लिए किया गया ऊष्मा उपचार कौन सा है? टेम्परिंग, हार्डनिंग, एनीलिंग या नॉर्मलाइजिंग। इसमें जो सही उत्तर है वह ऑप्शन ए, यानी कि टेम्परिंग।
अगला क्वेश्चन है, एनीलिंग का फायदा क्या है? आंतरिक तनाव को दूर करने के लिए, काटने की क्षमता को जोड़ने के लिए, स्टील की ग्रेन संरचना को परिष्कृत करने के लिए या टू इंक्रीज बियर रेजिस्टेंस, घिसने की प्रतिरोध क्षमता को बढ़ाने के लिए। जो इसमें सही उत्तर है वो है टू रिलीव इंटरनल स्ट्रेस, यानी कि आंतरिक तनाव को या आंतरिक प्रतिरोधों को दूर करने के लिए। अगला जो क्वेश्चन है, स्टील घटकों के आंतरिक दोषों को दूर करने की प्रक्रिया क्या है? स्टील की एनीलिंग, स्टील की नॉर्मलाइजिंग, कठोरीकृत इस्पात या टेम्परिंग। जो इसमें सही उत्तर है वो है हमारा ऑप्शन बी, यानी कि नॉर्मलाइजिंग। अगला क्वेश्चन है, which key is used for transmitting light torque, यानी कि हल्के टार्क को ट्रांसमिट करने के लिए, एक जगह से दूसरी जगह भेजने के लिए किस प्रकार की कुंजी का प्रयोग किया जाता है? सैडल की, वुडरफ की, जिब हेड की या फिदर की। इसमें जो सही उत्तर है वो है हमारा ऑप्शन बी, यानी कि वुडरफ की। अगला क्वेश्चन है, स्टील के यांत्रिक गुणों जैसे स्ट्रेंथ, चिमड़ापन, डक्टिलिटी कैसे प्रभावित होते हैं? टेम्परिंग के द्वारा, हार्डनिंग के द्वारा, एनीलिंग के द्वारा या नॉर्मलाइजिंग के द्वारा। इसमें जो सही उत्तर है वो है ऑप्शन बी, बाई हार्डनिंग, यानी कि हार्डनिंग प्रक्रिया के द्वारा। अगला क्वेश्चन है, किस बियरिंग की ऊष्मीय चालकता थर्मल कंडक्टिविटी कम होती है? नायलॉन, टेफ्लॉन, सिंटर्ड एलॉय या लेमिनेटेड फिनोलिक्स। तो इसमें जो सही उत्तर है वो है हमारा option D, laminated phenolics, option D. अगला क्वेश्चन है, बॉल बियरिंग में प्रदान किए गए गहरे ग्रुप्स, यानी कि इसमें जो स्लॉट कटा होता है, ग्रुप दिया होता है बॉल के लिए, वो गहरा होता है, उनमें जो रेसेस हैं उनका क्या उद्देश्य होता है? झटके झेलने के लिए, जर्नल लोड ले जाने के लिए, अक्षीय थ्रस्ट का सामना करने के लिए या रेडियल लोड का सामना करने के लिए। इसमें जो सही उत्तर है वो है option C, to withstand axial thrust, अक्षीय थ्रस्ट का सामना करने के लिए। अगला क्वेश्चन है, डबल रोलर बेयरिंग का उपयोग किया क्यों किया जाता है? अक्षीय भार लेने के लिए, रेडियल लोड लेने के लिए, भारी अक्षीय भार लेने के लिए या भारी रेडियल भार लेने के लिए। जो इसमें सही उत्तर है वह है हमारा ऑप्शन डी, भारी रेडियल भार लेने के लिए। अगला क्वेश्चन है, क्यों बियरिंग मटेरियल का गलनांक शाफ्ट के गलनांक की तुलना में कम होना चाहिए? बियरिंग को नुकसान होने से रोकने के लिए, बियरिंग को कुशलता से चलाने के लिए या शाफ्ट के थर्मल एक्सपेंशन को रोकने के लिए। जो इसमें सही उत्तर है वो है option A, prevent shaft seizure, यानी कि शाफ्ट जो है सीज ना हो जाए उससे रोकने के लिए। अगला क्वेश्चन है, इस वाशर का नाम क्या है? आंतरिक प्रकार का वाशर, बाहरी प्रकार का वाशर, आंतरिक और बाहरी प्रकार का वाशर या काउंटर संक वाशर। तो इसमें जो सही उत्तर है वो है option C, internal and external washer, option C. अगला क्वेश्चन है, उच्च तापमान और उच्च भार वाहन क्षमता पर कौन सा मिश्र धातु का बेयरिंग कार्य कर सकता है? Cast iron, white metal, copper, सीसा मिश्र धातु या कैडमियम आधारित मिश्र धातु। जो इसमें सही उत्तर है वो है ऑप्शन डी, यानी कि कैडमियम बेस एलॉय।
अगला जो क्वेश्चन है, इस विधि में धातु की कोटिंग को क्या कहा जाता है? क्लैडिंग, सेरेडाइजिंग, गैल्वनाइजिंग या इलेक्ट्रोप्लेटिंग। जो इसमें सही उत्तर है वो है हमारा ऑप्शन डी, यानी कि इसको हम लोग कहते हैं इलेक्ट्रोप्लेटिंग। अगला क्वेश्चन है, लंबे समय तक जंग ना लगने देना और उच्च पॉलिश को बनाए रखने के लिए धातु की सतह पर इलेक्ट्रोप्लेटिंग में किस धातु का उपयोग किया जाता है? लेड, निकिल, क्रोमियम या एल्युमिनियम। तो इसमें जो सही उत्तर है वो है हमारा ऑप्शन सी, यानी कि क्रोमियम। अगला क्वेश्चन है, कौन सी धातु संक्षारण प्रतिरोधी रक्षा करती है और कोटिंग पर तापमान भिन्नता के कारण दरार या छील छीलता उसमें नहीं आती है? जस्ता, निकिल, तांबा या क्रोमियम। जो इसमें सही उत्तर है वो है ऑप्शन ए, यानी कि जस्ता। अगला क्वेश्चन है, रासायनिक संयंत्र और खाद्य प्रोसेसिंग में किस संक्षारण प्रतिरोधी धातु का उपयोग किया जाता है? लेड, कॉपर, एल्युमिनियम या स्टेनलेस स्टील। इसमें जो सही उत्तर है वो है ऑप्शन डी, स्टेनलेस स्टील। अगला क्वेश्चन है, थ्रस्ट बाल बियरिंग का उद्देश्य क्या है? अक्षीय लोड, रेडियल लोड, अक्षीय थ्रस्ट लोड या वर्टिकल थ्रस्ट लोड। इसमें जो सही उत्तर है वो है वर्टिकल थ्रस्ट लोड। इसमें ऑप्शन डी जो है ये सही है। अगला क्वेश्चन है, इस बियरिंग का नाम क्या है? Needle bearing, thrust ball bearing, taper roller bearing या एंगुलर कॉन्टैक्ट बॉल बियरिंग। जो इसमें सही उत्तर है वो है हमारा ऑप्शन ए, नीडल बियरिंग। अगला क्वेश्चन है, कॉन्टैक्ट रॉड और इलेक्ट्रिकल मोटर्स में कौन सी बियरिंग सामग्री का उपयोग किया जाता है? White metal, sintered alloy, aluminium alloy या कॉपर लेड एलॉय। इसमें जो सही उत्तर है वो है option D, copper lead alloy. अगला क्वेश्चन है, रक्षात्मक सतह प्राप्त करने के लिए अन्य धातु के साथ लेपित धातु का संचालन क्या है? क्लैडिंग, गैल्वनाइजिंग, सीमेंटेशन या इलेक्ट्रोप्लेटिंग। जो इसमें सही उत्तर है वो है हमारा ऑप्शन डी, इलेक्ट्रोप्लेटिंग। अगला क्वेश्चन है, जंग को रोकने के लिए कैलोराइजिंग प्रक्रिया में किस धातु के पाउडर का प्रयोग किया जाता है? Zinc powder, nickel powder, chromium powder या एल्युमिनियम पाउडर। इसमें जो सही उत्तर है वो है ऑप्शन डी, एल्युमिनियम पाउडर। अगला क्वेश्चन है, जंग की रोकथाम के लिए क्रोमाइजिंग प्रक्रिया के लिए आवश्यक तापमान क्या है? 900 से 1100, 1000 से 1100, 1100 से 1200 या 1300 से 1400। जो इसमें सही उत्तर है वह है option D, 1300 to 1400 degree Celsius. अगला क्वेश्चन है, किस धातु में रासायनिक प्रतिक्रिया के लिए उच्च प्रतिरोध हाई रेजिस्टेंस होता है? लेड, निकिल, तांबा या एल्युमिनियम। इसमें जो सही उत्तर है वो है ऑप्शन बी, यानी कि निकिल। अगला क्वेश्चन है, एक्स के रूप में चिन्हित भाग का नाम क्या है? यहाँ पे जो है दिखाया गया है एक्स के रूप में चिन्हित भाग, ball case, inner case, outer case या बॉल सेपरेटिंग केस। इसमें जो सही उत्तर है वो है ऑप्शन डी, यानी कि बॉल सेपरेटिंग गेज।
अगला क्वेश्चन है, लाइट लोडिंग और कम गति के एप्लीकेशन के लिए कौन सी बियरिंग सामग्री का उपयोग किया जाता है? Cast iron, tin, bronze, cadmium base alloy या कॉपर और लेड एलॉय। इसमें जो सही उत्तर है वो है ऑप्शन ए यानी कि कास्ट आयरन। अगला जो क्वेश्चन है वो है हमारा थ्रस्ट बाल बेयरिंग का नुकसान क्या है? कोई भी रेडियल लोड नहीं ले सकता है, क्षैतिज और थ्रस्ट लोड नहीं ले सकता है, दोनों दिशाओं में लोड नहीं ले सकता है या किसी भी ऊर्ध्वाधर थ्रस्ट भार को नहीं ले सकता है। जो इसमें सही उत्तर है वो है option B can not take horizontal and thrust. इसमें ऑप्शन बी जो है ये सही है। अगला क्वेश्चन है, बाल बेयरिंग में गहरे ग्रुप्स वाले रेसेस प्रदान किए जाते हैं, क्यों? झटके सहने के लिए, अच्छे थ्रस्ट को सहने के लिए, रेडियल लोड को सहने के लिए या जर्नल लोड को उठाने के लिए। इसमें जो सही उत्तर है वो है हमारा option B withstand axial thrust, यानी कि अच्छे थ्रस्ट को सहने के लिए। अगला क्वेश्चन है, किस बियरिंग में लोडिंग बियरिंग अक्ष के पैरेलल या समानांतर होता है? Split bearing, plane bearing, thrust bearing या रेडियल बियरिंग। इसमें जो सही उत्तर है वो है ऑप्शन सी थ्रस्ट बियरिंग। अगला क्वेश्चन है, हार्ड जर्नल के लिए कौन सी बियरिंग मटेरियल सबसे उपयुक्त होता है? Sintered alloy, aluminium alloy, copper lead alloy या कैडमियम बेस एलॉय। जो इसमें सही उत्तर है वो है ऑप्शन बी यानी कि एल्युमिनियम एलॉय। अगला क्वेश्चन है, किस सामग्री में घर्षण और उच्च सामग्री लागत की कम सहकुशल है? Which bearing material has low coefficient of friction, यानी कि इसमें फ्रिक्शन का जो गुणांक होता है वो कम होता है और मटेरियल कास्ट जो है बहुत हाई होती है। Nylon, Teflon, thrust ball bearing या लेमिनेटेड फिनोलिक्स। जो इसमें सही उत्तर है वो है हमारा ऑप्शन बी यानी कि टेफ्लॉन। अगला क्वेश्चन है, उच्च अक्षीय थ्रस्ट लोड लेने के लिए किस प्रकार की बियरिंग का उपयोग किया जाता है? Roller bearing, tapered roller bearing, self align roller bearing या एंगुलर कॉन्टैक्ट बाल बियरिंग। जो इसमें सही उत्तर है वो है ऑप्शन बी यानी कि टेपर्ड रोलर बियरिंग। अगला क्वेश्चन है, इस प्रकार की बियरिंग का नाम बताइए। Split bearing, solid bearing, thrust bearing या जर्नल बियरिंग। इसमें सही उत्तर है ऑप्शन बी सॉलिड बियरिंग। अगला क्वेश्चन है, इस बियरिंग का नाम क्या है? Ball bearing, roller bearing, thrust bearing या जर्नल बियरिंग। इसमें जो सही उत्तर है वो है ऑप्शन सी यानी कि थ्रस्ट बियरिंग। अगला क्वेश्चन है, इस बियरिंग का नाम क्या है? Split bearing, bush bearing, solid bearing या जर्नल बियरिंग। इसमें जो सही उत्तर है वो है हमारा ऑप्शन ए स्प्लिट बियरिंग। अगला क्वेश्चन है, what is the part marked X in the bearing. यहाँ पे जो एक्स पार्ट दिखाया गया है इसका नाम बताना है। Outer race, ball cage, inner race या रोलिंग एलिमेंट। तो इसमें सही उत्तर है बाल केज, यानी कि ये जो रोलिंग एलिमेंट्स लगे होते हैं इनको रखने के लिए इसका प्रयोग किया जाता है। अगला क्वेश्चन है, किस प्रकार की बियरिंग का उपयोग बहुत भारी रेडियल लोड के लिए किया जाता है? Ball bearing, bush bearing, needle bearing या डबल रोलर बियरिंग। इसमें जो सही उत्तर है वो है option D double row roller bearing, यानी कि इसमें डबल जो है पंक्तियां होती हैं, यानी कि दो दो बॉल एक साथ लगी होती हैं, इस वजह से ज़्यादा लोड ले सकता है। अगला क्वेश्चन है, किस प्रकार की बियरिंग अच्छी थ्रस्ट के साथ साथ रेडियल लोड जो है उठाने के लिए उसका प्रयोग किया जाता है? Ball bearing, roller bearing, taper roller bearing या एंगुलर कॉन्टैक्ट बॉल बियरिंग। जो इसमें सही उत्तर है वो है हमारा option D, angular contact ball bearing. अगला क्वेश्चन है, इस यंत्र का नाम क्या है? Depth vernier caliper, vernier height gauge, clamp tight height gauge या स्लिप गेज होल्डर के साथ हाइट गेज। जो इसमें सही उत्तर है वो है हमारा option D, height gauge with slip gauge holder. अगला क्वेश्चन है, किस बियरिंग, अगला क्वेश्चन है, किस प्रकार के बियरिंग धातु में स्वयं से स्नेहक होता है? White metal, sintered alloy, aluminium alloy या कैडमियम बेस्ड एलॉय। जो इसमें सही उत्तर है वो है हमारा ऑप्शन बी, यानी कि सिंटर्ड एलॉय। अगला जो क्वेश्चन है, सीमित जगहों पर किस बियरिंग का उपयोग किया जाता है? Needle bearing, thrust ball bearing, taper roller bearing या एंगुलर कॉन्टैक्ट बॉल बियरिंग। जो इसमें सही उत्तर है वो है हमारा ऑप्शन ए, नीडल बियरिंग। तो इस तरह हमने जो है फिटर द्वितीय वर्ष के चौथा वीडियो जो है कंप्लीट कर लिया है। नेक्स्ट वीडियो में हम लोग आगे क्वेश्चन कवर करेंगे। धन्यवाद।